नमस्कार, IndiaTV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। आखिरकार सीट बंटवारे को लेकर इंडिया गठबंधन में बात आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। करीब एक घंटे की देरी से कांग्रेस और आरजेडी नेताओं की बातचीत शुरू हो गई है। थोड़ी देर पहले कांग्रेस की कमेटी के अध्यक्ष mukul wasnik के घर पर आरजेडी सांसद manoj jha पहुंचे हैं। आरजेडी नेताओं के साथ बातचीत दोपहर साढ़े बारह बजे शुरू होनी थी, लेकिन manoj jha कुछ ही देर पहले पहुंचे। बैठक में कमेटी के सदस्य ashok gehlot, सलमान खुर्शीद, मोहन प्रकाश के अलावा बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष भी शामिल हैं। बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह भी पहुंचे हैं। आज ही कांग्रेस नेताओं की जेडीयू नेता के साथ भी बैठक होगी। मतलब आज बिहार में सीट बंटवारे को लेकर चर्चा हो रही है। कांग्रेस की कमेटी के दूसरे राज्यों के नेताओं के साथ बैठक तीन दिन तक चलने वाली है। तो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा, यही सबसे बड़ी गले की फांस india alliance के सामने थी, क्योंकि अलग-अलग राज्य में अलग-अलग राजनीतिक दल, खासकर जो स्थानीय दल हैं, वो अपने हिसाब से सीटों की मांग कर रहे थे और कई बार तो ये तकरार खुलकर सामने आई थी, चाहे बात आप महाराष्ट्र की कर लीजिए, चाहे बात आप उत्तर प्रदेश की कर लीजिए। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इसे सुलझाने के लिए एक कदम कांग्रेस की तरफ से आगे बढ़ाया जा रहा है। बिहार में गठबंधन का पेंच कहां फंसा है, इसकी पिक्चर कुछ हद तक क्लियर हो रही है। बिहार जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने संकेत दिया है कि उनकी पार्टी 16 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, बाकी 24 सीटों पर आरजेडी समेत बाकी दल लड़ेंगे। इस फॉर्मूले के तहत आरजेडी भी 16 सीट पर लड़ सकती है, जबकि कांग्रेस 6 और वामपंथी दल 9 सीट पर चुनाव लड़ सकते हैं।
कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा ये तय हो गया। हमने तो केवल यह कहा है कि हमारी इतनी सीटिंग सीट है, हम उन सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। बाकी 24 सीट है, तो 24 सीट पर राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस, वामपंथी पार्टियां सबकी दावेदारी बनती है। इसलिए किसी का नुकसान और किसी का फायदे की बात नहीं, बल्कि इंडिया ब्लॉक को फायदा हो, यह हमारी रणनीति है।
और इस वक्त मेरी सहयोगी गोनिका अरोड़ा हमारे साथ जुड़ गई हैं ज्यादा जानकारी के साथ। गोनिका, एक टेबल पर बैठ तो गए हैं, सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत भी शुरू हो गई है, क्या हल बिहार का निकाला जाएगा आरजेडी और कांग्रेस के बीच में से?
बिल्कुल प्राची, यही पहल है जो आज से शुरू हुई है। सात, आठ और नौ, ये तीन दिन है जो बैठकों का सिलसिला लगातार देखने को मिलेगा mukul wasnik के घर पर ही। और तस्वीरें भी हम आपको यहाँ से बाहर दिखाएं, क्योंकि बाहर लॉन में बैठकर ही ये मीटिंग हो रही है। तमाम कांग्रेस के नेता जो मेंबर्स हैं वो पांच वो बैठे हैं, क्योंकि भूपेश बघेल नहीं पहुंचे हैं, manoj jha सिर्फ आरजेडी से पहुंचे, आरजेडी के कोई और नेता यहाँ पर नहीं पहुंचे हैं। तो ये तस्वीर अब आज साफ तो नहीं होगी, लेकिन एक प्रस्ताव जो आरजेडी अपनी तरफ से लेकर आई है और बिहार कांग्रेस जो इस वक्त उस कमेटी के सामने प्रस्ताव रखेगी, वो प्रस्ताव पर फिलहाल डिस्कशन होगा, सीट शेयरिंग पर डिस्कशन होगा। जिस वक्त सिचुएशन चल रही है बिहार में जेडीयू आरजेडी के बीच में, उस पर डिस्कशन होगा, क्योंकि सीट शेयरिंग को लेकर लगातार ये कहा जा रहा था कि जल्द से जल्द ये होना चाहिए, क्योंकि हर पार्टी की मांग थी कांग्रेस से कि कम से कम इसको लेकर पहल हो, सीट शेयरिंग पर कुछ डिसीजन लिया जाए, लेकिन वो डिसीजन पेंडिंग होता होता पहले न्यू ईयर तक पहुंचा और उसके बाद न्यू ईयर के बाद अब सात तारीख आज तय की गई थी कि आज आरजेडी की मीटिंग होगी। हालांकि आज जेडीयू की बैठक नहीं होगी, आज सिर्फ आरजेडी की सीटों पर तय किया जाएगा कि आखिर किस तरीके से आगे ये पूरा सीट शेयरिंग होनी है। हालांकि आज कुछ फाइनल नहीं होगा, लेकिन एक प्रपोजल तैयार करके मल्लिकार्जुन खड़गे के सामने रखा जाएगा और उसके बाद उस पर तय होगा, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे ने कल ये साफ कर दिया था कि ये प्रपोजल्स जो आ रहे हैं उसमें उसके बाद देखा जाएगा कि कौन कौन किस किस सीट पर मजबूत है, कहां कहां से अगर कोई लड़ेगा, कोई भी पार्टी का अगर कैंडिडेट लड़ता है तो वहां से जीत की पॉसिबिलिटी कितनी है, उसी के आधार पर सीट शेयरिंग होगी।
हम्म
तो अभी फिलहाल ये इनिशियल डिस्कशन शुरू हुए हैं, जो कि यहाँ पर कमेटी जो कांग्रेस की तरफ से बनाई गई वो तय कर, वो प्रपोजल लेकर जाएगी और उसके बाद आगे क्या होना है जो मुख्य लीडर्स हैं india alliance के वो उसके बाद तय करेंगे। उनके बीच में बीच में जो बातचीत होगी उनके सामने फिर ये मीटिंग्स के प्रपोजल रखे जाएंगे, तब तय होगा कि किस तरीके से सीट शेयरिंग होती है।
हम्म
नौ तारीख को अहम बैठक होनी है जो महाराष्ट्र के लीडर्स की होनी है, महाविकास अघाड़ी की वो बैठक होगी, क्योंकि महाराष्ट्र में किसी तरीके का कोई पेच न फंसे, क्योंकि इस वक्त जिस तरीके की स्थिति महाराष्ट्र में है, कांग्रेस ज्यादा मजबूत नहीं है। इसके अलावा शिवसेना की स्थिति हमने देखी है उद्धव गुट की, वो किस तरीके से है, एनसीपी इस वक्त किस स्थिति में है, तो ये अब आपस में डिसाइड करेंगे कि किस तरीके से सीट शेयरिंग होनी है। लेकिन बिहार में जो फिलहाल संकेत मिल रहे हैं, जिस तरीके से कहा जा रहा है बिहार आरजेडी की तरफ से कहा जा रहा है कि वो सोलह सीटों पर मजबूत है, लेकिन फिलहाल जो अभी तक अंदर से जो जानकारी आ रही है कि सत्रह सत्रह चार और दो, यानी कि सत्रह आरजेडी, सत्रह जेडीयू, चार पर कांग्रेस और दो पर वामपंथी बलों को, वामपंथी दलों को ये कहीं ना कहीं मौका दिया जा सकता है। तो अभी इस तरीके की इक्वेशंस भी सूत्रों के हवाले से मिल रही है कि ऐसी भी सिचुएशन आज के प्रपोजल में डिस्कशन हो सकती है, लेकिन फिलहाल ये देखना होगा।
लेकिन गौनिका, ये राह इतनी आसान होने वाली है नहीं। जेडीयू और आरजेडी के बीच में क्या चल रहा है ये भी सबके सामने है। उधर कांग्रेस नौ सीटों की मांग पहले ही बिहार में कर चुकी है, सोलह सोलह की सीटों पर जेडीयू और आरजेडी अड़े हुए हैं। ऐसे में बेस्ट फॉर्मूला क्या निकलेगा ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा।
बिल्कुल इस देखना होगा, क्योंकि जिस तरीके से सिचुएशन इस वक्त आरजेडी और जेडीयू के बीच में चल रही है उस पर भी आज डिस्कशन होना है। आज जेडीयू और आरजेडी के लीडर्स तो एक टेबल पे नहीं बैठेंगे, दोनों की तरफ से कहा जाता है कि सब ठीक चल रहा है, लेकिन जिस तरीके से वहां से खबरें आ रही हैं और जेडीयू में इस वक्त जिस तरीके के बदलाव हुए हैं, ऐसे में जाहिर तौर पर इस india alliance पर असर जरूर पड़ेगा और खासतौर पर बिहार की राजनीति पर। और यही वजह है कि manoj jha आज पहुंचे हैं, लेकिन क्या डिस्कशन यहाँ पर होता है, क्योंकि वो अपना प्रपोजल लेकर आए हैं कि उनको वो किस किस सीट पर अपनी पार्टी को मजबूत देखते हैं, वो यहाँ पर बताएंगे। और उसके बाद यहाँ पर बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष को भी बुलाया गया है, वो भी यहाँ पर पहुंचे अखिलेश प्रसाद सिंह, उनकी से उनसे भी पूछा जाएगा कि कांग्रेस किस किस सीट पर मौजूद है। उसके बाद एक डिस्कशन होगा, कितने घंटे तक की मीटिंग चलेगी ये भी देखना होगा, क्योंकि एक बजे मीटिंग शुरू होने का वक्त था और अब manoj jha कुछ देर पहले ही पहुंचे, लगभग पौने दो बजे के करीब बैठक शुरू हुई है।
जी चलिए, मीटिंग तो शुरू हो गई है गौनिका, और कोशिश ये की जाएगी india alliance की तरफ से कि अपनी तमाम गांठों को सुलझाकर एक बेस्ट फॉर्मूला दिया जाए ताकि 24 में अपनी जीत सुनिश्चित की जाए।
ऐसे में।
शुक्रिया गौनिका तमाम जानकारी के लिए।